बिल्कुल सबकी रिकॉर्डिंग मिलेगी। सर कब कब एग्जामिनर बोल सकता है minimum number fresh issue? Number one, एक तो बोल सकता है फाइनेंस के लिए, यानी फंड को अरेंज करने के लिए, जो कि हमने अभी अभी करा है। वहां पे भी देखा जाए तो क्या हमने एक्स्ट्रा शेयर इशू कर दिए हैं क्या? नहीं, जितने की जरूरत थी उतने ही इशू करे, उसी को मिनिमम नंबर बोला जाता है कि जितनी जरूरत है उतना ही करो। ऐसा नहीं आंख बंद करके अरे यार एक लाख का चाहिए कर दे दो लाख फ्रेश इशू, नहीं, रूल के हिसाब से, ठीक है। दूसरा sir, fresh issue at par हो सकता है। तीसरा, फ्रेश इशू एट प्रीमियम हो सकता है, या फिर मैं इसको थोड़ा और बेटर करने की कोशिश करता हूं। दूसरा हो सकता है हमारा फ्रेश इशू फॉर रिडेम्पशन। देखो वो फाइनेंस के लिए था, फाइनेंस वाली बात अलग है, वैसे रिडेम्पशन के लिए तो वो भी है और इसे भी रिडेम्पशन। फ्रेश इशू जब रिडेम्पशन होगा तो यहां दो कंडीशन बन सकते हैं सर। सर क्या दो कंडीशन बनेंगे? एक हो सकता है आपका may be PREFERENCE SHARE capital, और दूसरा PREFERENCE SHARE कैपिटल जो है रिडीम होगा, या फिर सीधा छोटा सा बना देते हैं इसको, क्या बन सकता है यहाँ पे, चलिए हो सकता है कि फ्रेश इशू हो, इतन, अच्छा हो सकता है कि फ्रेश इशू हो एट पार, और हो सकता है फ्रेश इशू हो एट प्रीमियम। मेन क्वेश्चन यही है। ये वाला हम डन कर चुके हैं अभी, ये वाला हमने डन कर लिया, फाइनेंस वाला पार्ट, ठीक है। और फ्रेश इशू एट पार वाला देखेंगे, फिर प्रीमियम वाला देखेंगे, चैप्टर ओवर। पार वाला देखते हैं, जैसे मान लेते हैं एक बैलेंस शीट, कुछ बच्चों का कहना होता है सर आप जो क्वेश्चन कराते हो वो तो हो रहा है, खुद करते हैं तो होता नहीं है। तो भाई उसके लिए तो बस एक ही इलाज है, प्रैक्टिस। मैंने तो इतने क्वेश्चन कर लिए हैं कि मेरी प्रैक्टिस हो गई, तो वैसे आपको भी करना है जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाए। मैंने लिखा ten percent PREFERENCE SHARE capital एक लाख, ठीक है। उसके बाद मैंने लिखा general reserve, general reserve suppose करो पचास हजार, सरप्लस बीस हजार, और ये है हमारा एक्स वाई जेड लिमिटेड। तो X Y Z limited redeem, अरे क्या हो गया, redeem PREFERENCE SHARE capital and for redemption leave ten thousand in surplus, balance issue fresh equity share, या इसके साथ वर्ड लगा सकता है मिनिमम फ्रेश इक्विटी। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन समझिए, जो चीजें समझने वाली है उनको समझिए आप। मैंने क्वेश्चन के अंदर क्या कहा है सर, जिसको नहीं दिख रहा वो लिखिए, ठीक है, दिख रहा है? क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन में कह रहा है कि सर हमारे पास पहले से PREFERENCE SHARE है, इसके साथ जनरल रिजर्व है, सरप्लस है, सरप्लस के साथ कंपनी ने डिसाइड कर लिया है। क्या डिसाइड किया है सर कंपनी ने? कंपनी ने डिसाइड किया कि हम रिडीम करने को रेडी हैं। कंपनी ने डिसाइड किया है हम क्या कर लेंगे, रिडीम कर लेंगे शेयर को। लेकिन हम क्या करेंगे, रिडीम जब करेंगे ना तैयारी, तो हम दस हजार रुपए तो छोड़ेंगे किसमें, सरप्लस में। यानी जो भी सरप्लस बीस है तो बीस का इस्तेमाल नहीं करने वाले, हम उसके अंदर दस हजार छोड़ देंगे। लीव बैलेंस का मतलब है दस हजार छोड़ देंगे, और बाकी जो भी बचेगा ना, जरूरत पड़ेगा तो उसके लिए क्या कर देंगे, फ्रेश इशू। और फ्रेश इशू करेंगे एट पार, ठीक है। इंतजाम करते हैं सर, कितना चाहिए आपको इंतजाम के लिए, एक लाख, ठीक है, जो चाहिए एक लाख रुपए चाहिए। तो आपका एक लाख रुपए चाहिए, एक लाख में से जीआर तो पचास हजार यूज कर सकते हो सीआरआर के लिए। दो जगह जाएँगे इसके, पहले हम सीआरआर के लिए देख लेते हैं कितना फंड अवेलेबल है। सर सीआरआर के लिए हमारे पास पचास हजार तो जीआर में अवेलेबल है, और सर प्रॉफिट में बीस है, लेकिन एग्जामिनर ने बोल दिया दस हजार क्या करो, छोड़ दो, तो हम प्रॉफिट में डाल देंगे दस। तो सीआरआर के लिए इंतजाम हो गया कितने का। अब बाकी फ्रेश इशू के लिए हमें कितना चाहिए बताइए, चालीस, चालीस हजार का फ्रेश इशू कर देंगे एट पार। तो मिनिमम नंबर करना था, तो ये भी मिनिमम नंबर है जो कि मैंने यहाँ केस बताया फ्रेश इशू एट पार, जो एक थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बनता है, ये वाला बनता है। हाँ तो करेंगे ना, अभी धीरे धीरे करेंगे, सारे केस लिखे हुए हैं। समझ में आई बात आपको? तो सर ये एंट्री की बात करें तो सर मैं एंट्री क्या करूंगा, सर एंट्री करूंगा जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व पचास, सरप्लस दस और टू सी आर आर साठ और बैंक टू इक्विटी, ये हो गया। यहां पे आपको ये समस्या नहीं है कि कितने नंबर ऑफ शेयर इशू करने हैं। हाँ नंबर ऑफ शेयर बोलो तो दस वाला होगा तो चार हजार और सौ वाला होगा तो चार सौ, दैट्स इट। नई बैलेंस शीट बनाएंगे तो जो ये हमारा पहले से जो PREFERENCE SHARE या इक्विटी शेयर जो भी दे रखा होगा नई बैलेंस शीट में, तो नई बैलेंस शीट के अंदर क्या करेंगे, इक्विटी ये वाला भी जुड़ जाएगा और पुराने वाला भी रहेगा। PREFERENCE SHARE यहां से हट जाएगा, जीआर और जीआर भी क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, सरप्लस में बचेगा दस हजार और यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा सीआरआर से कितना, साठ हजार रुपए। देखो उन बच्चों को बिल्कुल समझ में आ रहा होगा जिन बच्चों ने थोड़ा बहुत पहले से कर रखा है PREFERENCE SHARE, जिन्होंने, मैंने बोला REVISION है तो जिन्होंने पहले से PREFERENCE SHARE कर रखा है उनको तो पूरा ही समझ में आ रहा होगा कि हाँ भाई इसके बाद ये स्टेप होगा, इसके बाद ये स्टेप। जिन्होंने नहीं कर रखा उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, मैं पहले चीजें बता दूं। क्लियर? अब आ जाते हैं लास्ट पड़ाव इस चैप्टर का। इसके लिए दो कंडीशन है सर। ये वाला कॉम्प्लिकेटेड कब होता है, जब आपने, जब आपने क्या करा हो, रिडम्पशन किया हो प्रीमियम पे और आपने फ्रेश इशू भी किस पे किया है, प्रीमियम पे। ठीक है, फ्रेश इशू भी किस पे किया है आपने, प्रीमियम पे किया है। मैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन ही देख लेता हूं, सीधा हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन, इसको एक इक्वेशन मेथड से सॉल्व किया जाता है जो मैं आपके सामने करके दिखाऊं, क्योंकि मैं अपने एग्जाम्पल लूं फिर अननेसेसरी की वीडियो ना लेंदी हो जाएगी।
चलिए क्वेश्चन में कहता है सर इक्विटी शेयर है, कुछ नहीं करना। PREFERENCE SHARE हमारा है 80% कॉल्ड अप, 80% कॉल्ड अप, तो यानी इसमें हमें 20% जो भी है और मंगवाएंगे तभी रिडीम हो सकता है। सर सरप्लस में पैसा हमारे पास पड़ा हुआ है सिक्योरिटी प्रीमियम में 5000। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम का रिडम्पशन के पर्पस के लिए यूज हो सकता है? तो जवाब है नहीं। क्या बोनस इशू के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम का यूज हो सकता है? तो जवाब है सेक्शन 52 सब सेक्शन 2 में देखिए जो पांच बातें लिखी हुई है वही पांच बातों की जगह पे सिक्योरिटी प्रीमियम यूज हो सकता है। कौन कौन सा सर? ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में थ्योरी में, कौन सा? Bonus issue, buyback of shares, और क्या था, रिडम्पशन सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट करने के लिए, चाहे डिबेंचर का हो चाहे किसी का, राइट ऑफ प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, तो ये सारी बातें वहां पे लिखा हुआ है। हाँ, अंडर राइटर कमीशन लिखा हुआ है, तो वही जगह है। आगे कहता है क्वेश्चन में सारी बातें, PREFERENCE SHARE due immediate redemption at a premium 10%, PREFERENCE SHARE को बोला रिडीम कर दो 10% पे। The director desire only minimum number of share 100 rupees each, और डायरेक्टर बोलता है भाई हम नंबर ऑफ शेयर इशू करेंगे जो मिनिमम होगा इशू करेंगे। आगे कहता है to provide redemption of PREFERENCE SHARE, PREFERENCE SHARE को रिडीम करने के लिए could not otherwise redeem, कहता है कि to provide for redemption of such PREFERENCE SHARE could not be otherwise redeem, मतलब जो भी रिडीम करना है उसके अलावा नहीं करना। अज्यूम ऑल फॉर्मेलिटी सेक्शन 55 की कंप्लीटेड है, क्योंकि रिडेम्पशन जो होता है ना इसका सेक्शन 55 के अंडर ही किया जाता है रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से। चलिए सर, अब हमें ये नहीं पता चल रहा सर शेयर कितने इशू करें, तो पहले हम इंतजाम देख लेंगे क्या होता है, शेयर कितने नंबर इशू होगा उसके लिए ना एक इक्वेशन को फॉलो करेंगे जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए, और उसी के हिसाब से चलना है हमें। सर हमें चाहिए फंड, यानी PREFERENCE SHARE है कितना, अमाउंट देख के बताइए। वहां पे 2 लाख है, अब 2 लाख को कॉल्ड अप भी तो करोगे पूरा, 2 लाख था, अब 2 लाख तो हम कर नहीं सकते रिडीम क्योंकि इससे बाकी के भी मंगवाएंगे। सर बाकी का प्लस करो, इसके अंदर कितना कम पड़ रहा है, कह रहा है सर ये 80% है, कह रहा है ये कितने परसेंट है, 80, तो इसको डिवाइड कर दो किससे, 80 से और इंटू 100। बाकी अगर नंबर दे रखा हो तो कोई बात ही नहीं होती। कितने आ गया, ढाई लाख आएगा। कितने आ गए हमारे? ढाई लाख रुपए, ठीक है। तो ये ढाई लाख रुपए का PREFERENCE SHARE है और इसके ऊपर मुझे सिक्योरिटी प्रीमियम भी पेड करना है दस परसेंट का, तो इसका मतलब पच्चीस हजार, और सिंपली बात करें तो two seventy five, two seventy five, simply बात करें तो टू सेवेंटी फाइव, ठीक है सर। टू सेवेंटी फाइव की बात कर रहे हो, इंतजाम करना है, तो फॉर्मूला क्या रहता है? फॉर्मूला क्या है? बेसिक सा एक इक्वेशन बना के फटाफट नंबर निकाल सकते हैं। इक्वेशन क्या बनाना है कि REDEMPTION अमाउंट, REDEMPTION अमाउंट बोलो तो मेरे को चाहिए दो पिछहत्तर इज इक्वल टू, अगर हमारे पास कोई रिजर्व है तो वो लिखो, प्लस कोई भी रिजर्व, यानी मैं सिंपल एक वर्ड लिख दूं यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस, रिजर्व नहीं लिख नहीं सकते क्योंकि उसमें फिर दूसरा सीआरआर भी आ जाएगा ना, तो कोई रिजर्व है वो लिखो, सिक्योरिटी प्रीमियम है वो लिखो, और प्लस हमें नंबर ऑफ शेयर के लिए हमने मान लेते हैं N, fresh number of share को क्या मान लेते हैं हम, एन। लेट अजम्पशन ले रहे हैं, let total number of is equal to N, तो एन हो गया, और एन को भी प्रीमियम भी चाहिए हमें, तो ये क्या हो जाएगा एन मल्टीप्लाई बाय कितने परसेंट बोला इसने, फाइव परसेंट। तो मैं यहाँ पे, मैं यहाँ पे बता दूं मिनिमम नंबर क्या होता है सर, मिनिमम नंबर होता है हमारा एन, और एन सिर्फ नहीं होगा, इसके साथ आएगा सिक्योरिटी प्रीमियम, और सिक्योरिटी प्रीमियम किस पे निकलेगा, हमेशा इस एन पे निकलेगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो ये बनेगा एन, और एन इंटू में पांच परसेंट प्रीमियम है तो पांच बटे में सौ, तो ये होगा हमारा PREFERENCE SHARE इशू। समझ रहे हो बात को? और प्लस में हम कर देते हैं इसके रिजर्व, तो क्या हमें पता चल जाए कि कितना हमें इशू करना है। सिंपली बात मैं जो बताना चाहता हूं, तो मैं वही चीज यहां पे लिख रहा हूं, क्या एन, एन इंटू में फाइव बाय हंड्रेड, तो ये तो हो गया, ये वाला पोर्शन हो गया सर फाइव बाई हंड्रेड, हर किसी में नहीं लेना, यहां पांच परसेंट इसलिए लिया मैंने। ये हो गया शेयर और ये हो गया रिजर्व। अब निकाल लेते हैं नंबर, सिंपल सी बात है सर, कितना है टू सेवेंटी फाइव, टोटल पैसा टू सेवेंटी फाइव चाहिए। रिजर्व में कितना पड़ा है सर, रिजर्व में बताओ तेईस, प्लस पांच हजार सिक्योरिटी प्रीमियम, ये कैलकुलेशन है नंबर है, ऐसा मत समझना सिक्योरिटी प्रीमियम यूटिलाइज हो रहा है, प्लस एन नहीं पता, प्लस इसको एन बाई ट्वेंटी कह सकते हैं। सॉल्व करिए एन की वैल्यू, इसको इधर ले आएंगे टू सेवेंटी फाइव माइनस में सत्ताईस कर देते हैं इसको, ठीक है, जुड़ गया ना ये, अट्ठाईस होगा, twenty eight two fifty is equal to ये हो गया ट्वेंटी वन, इसको सॉल्व करोगे तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करिए, क्या आता है इसको, कितने, हाँ इसको माइनस करके टोटल करिए, एन की नहीं, पहले इसको माइनस करके बता दीजिए, दो इंटू में बीस, एन देखो मैंने एन माना है, आप एक्स मान लो, ए मान लो, बी मान लो, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता। अब बताओ एन की वैल्यू बता दो, टोटल डिवाइडेड बाई इक्कीस, दो लाख, सर दो लाख पैंतीस हजार रुपए आपको, और डिवाइड भी करा है ना इक्कीस से, इक्कीस से डिवाइड भी है, तो दो लाख पैंतीस हजार। सर मैंने एन को क्या माना था कि कितने number of shares, number of shares भी मैं ना कहूं कि कितना हमें नंबर ऑफ शेयर्स के कहता हूं मैं, कितने शेयर से फंड इकट्ठा करना होगा, कितना फंड इकट्ठा करना होगा ये बताता है। सिंपल सा देखो, टोटल फंड ये क्या है हमारा total fund, total amount requirement हमें कितना पड़ेगा सर, दो लाख पैंतीस हजार। रिडेम्पशन अमाउंट कितना जरूरत पड़ेगा, दो लाख पैंतीस हजार। अगर दो लाख पैंतीस हजार रुपए हमें अमाउंट रिक्वायरमेंट पड़ेगा तो इसका मतलब नंबर ऑफ शेयर्स कैसे निकाले सर, नंबर ऑफ शेयर होगा दो लाख पैंतीस हजार और एक शेयर कितने का होने वाला है, इक्विटी शेयर था कितने का, सौ का, और पांच परसेंट प्रीमियम डिवाइडेड बाय, तो बताइए क्या आया, हाँ बाईस पॉइंट में आ रहा है, नहीं दो पैंतीस है ना टोटल है ना ये तो, नहीं एन आ गया, ये सौ से डिवाइड करना होगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आप नंबर निकाल रहे हो ना तो सौ से डिवाइड करिए, तो सर तेईस पचास का आपको minimum number of fresh issue करना होगा। इस बेस पे ना एक बार क्वेश्चन भी पूछा गया था। हाँ ये क्वेश्चन इसी के बाद करवाऊँगा सुमित, ये क्वेश्चन इसी के बाद मैं करवाने वाला हूँ। बताइए समझ में आया? दोबारा देखिए क्या करेंगे, जब क्वेश्चन में बोला जाए minimum number of fresh issue करना तो एक इक्वेशन बनाना है। इक्वेशन क्या बनाना है, टोटल अमाउंट कितना हमें चाहिए उसके इक्वल में रख देना रिजर्व सिक्योरिटी प्रीमियम जो भी है, और प्लस में एन प्लस में अगर सिक्योरिटी प्रीमियम है तो एन प्लस में एन के जो भी निकलता है हमारा, ये हमने कर लिया। इसके हिसाब से हमें क्या पता चल जाएगा सर, इतना हमें नंबर ऑफ शेयर्स इशू करना पड़ेगा। ठीक है, अब इतने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करने, अब जनरल एंट्री की बात करते हैं तो जनरल एंट्री में फटाफट करके दिखा देता हूँ, यहाँ आप मैच भी करते जाना वहाँ से, आपके पास बुक भी है, सॉल्यूशन तो होगा ही आपके पास। तो सर सबसे पहले बुला ले शेयर होल्डर को, बुला ले। तो शेयर होल्डर को बुलाने की बात करें तो हमें तेईस दो लाख पैंतीस हजार रुपए तो इक्विटी शेयर से मिल रहे हैं, टोटल जरूरत जो है ढाई लाख का है, तो माइनस में ढाई लाख रुपए जरूरत, तो पंद्रह हजार रुपए और चाहिए। तो पंद्रह हजार रुपए जो और चाहिए वो कहाँ से ले लेते हैं, रिजर्व में से पैसे उठा लेते हैं। तो रिजर्व यानी हम इसमें से लेते हैं, सरप्लस में से। तो एंट्री करेंगे सरप्लस टू सीआरआर, कितने रुपए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगली एंट्री फ्रेश इशू कर दें, तो फ्रेश इशू करेंगे तो क्या, bank to equity share capital और टू सिक्योरिटी। सर बताइए ये हमारा तेईस पचास आया इंटू में सौ, दो लाख पैंतीस हजार तो यहाँ से आ गए, तेईस पचास और प्रीमियम निकालने के लिए इंटू में क्या करना होगा, पाँच। बताइए कितना है, बताओ, ये तेईस पचास इंटू में पाँच, ग्यारह सात सौ पचास यहाँ से मिल गया। टोटल कितने पैसे इंतजाम हो गए, या तेईस पचास इंटू में आप एक सौ पाँच कर दो। ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, दो, ये आएगा आपके एग्जाम में क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक पे, इनफैक्ट आया भी था। ये देख लिया, ये देख लिया। अब क्या करेंगे, PREFERENCE SHARE होल्डर को बुला लेंगे, तो PREFERENCE SHARE होल्डर को बुला लेते हैं।
चलिए यहां एंट्री करते हैं। सर PREFERENCE SHARE होल्डर को बुलाओ, कितने परसेंट PREFERENCE SHARE होल्डर? अब इसको फुल्ली पेड अप करेंगे, ये पैसा भी मंगा लेंगे इससे, bank to PREFERENCE SHARE capital. कितने रुपए मंगाने हमें? पहले दो था, पचास और मंगा लो, है ना, डायरेक्ट एंट्री करा, वैसे फाइनल कॉल से होता ही है। अब PREFERENCE SHARE होल्डर को बुलाओ, कितने परसेंट भाई? बारह परसेंट PREFERENCE SHARE होल्डर आ जाओ, कितने? दो पचास। सर सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाओ, कितने? पच्चीस। सर PREFERENCE SHARE होल्डर आपको पैसे देने हैं दो पिछहत्तर। PREFERENCE SHARE होल्डर आ जाओ और आप बैंक से पैसा ले जाओ, हम मान के चल रहे हैं हमारे पास खूब सारा पैसा पड़ा है बैंक में। क्या? अच्छा बताया हुआ भी है तो चलो कोई बात नहीं। अब आगे क्या करते हैं, हाँ दिख रहा है यहां तक तो। आगे क्या करते हैं सर, आ जाओ PREFERENCE SHARE होल्डर, अब सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करो, सिक्योरिटी प्रीमियम टू। अब देखो हमारे सिक्योरिटी प्रीमियम पांच हजार यहां है और सिक्योरिटी प्रीमियम ग्यारह सात सौ पचास यहां है। टोटल सिक्योरिटी प्रीमियम कितना चाहिए था? पच्चीस हजार। बन रहे हैं नहीं बन रहे? आप कहानी इसको देखना, इसके लिए सारी कहानी घूमी है, दिमाग इसने खराब कर रखा था शुरू से। देखो सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना पैसा है, ग्यारह सात सौ पचास और प्लस पांच हजार, कितने हुए? अरे सोलह सात सौ पचास ये था। लेकिन सर सिक्योरिटी प्रीमियम तो चाहिए हमें पच्चीस हजार, बाकी का क्या यूज करो, सरप्लस ले लो। अगर सरप्लस में नहीं होते पैसे तो क्या करते, है ना। तो ये जो कैलकुलेशन किया है ना, तो ये इस हिसाब से कैलकुलेशन बैठता है हमारा कि सरप्लस में भी फालतू पैसा ना बचे और प्रीमियम भी पेड हो जाए। अब देखो सरप्लस कितना यूज किया, पंद्रह, और यहां कितना था तेईस, तेईस दो सौ पचास में से पंद्रह निकल गए, बचे कितने, अब चाहिए कितने। कहानी ये है सारी। मिनिमम नंबर का मतलब तो यही हुआ ना, कुछ भी आपका कैलकुलेशन बिल्कुल परफेक्ट हो तो बताओ क्या हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा पड़ा है, जनरल रिजर्व में पैसा पड़ा है? नहीं पड़ा। हमने सारे सिक्योरिटी प्रीमियम को भी पेमेंट किया है और मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स अगर होता, मान लेते हैं कि मैं यहाँ पे तेईस हजार पांच सौ की जगह कहते हैं यार पच्चीस कर दे इशू, तो जब मैं पच्चीस इशू करता तो रिजर्व एंड सरप्लस में तो पैसे पड़े रह जाते, और जब रिजर्व एंड सरप्लस में पैसे पड़े रह जाते तो आपका कैलकुलेशन किस काम का, समझे बात। तो सारी कहानी घूम फिर के यहाँ पे ये आई है। तो ये देखिए मेन चीज ये, इसको समझना है, समझ लो आप, अगर कोई दिक्कत होती तो फिर भी आप पूछ सकते हो।
ठीक है, सारी एंट्री हो गई, कोई मिसिंग तो नहीं है, हो गई डन। सर इसी बेस पे ना एक क्वेश्चन भी आया था एग्जाम में, उस क्वेश्चन को भी हम करेंगे अभी, एक बार नोट कर लीजिए।